Yogi सरकार भले ही महिला की सुरक्षा को लेकर तमाम दावे कर रही हो, लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल अलग दिखाई दे रही है। ताजा मामला आजमगढ़ जिले के बरदह थाना क्षेत्र का है, जहां शौच के लिए गई किशोरी को बाइक सवार तीन युवकों ने अगवा कर खेत में ले जाकर गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया और पीड़िता को बेहोशी की हालत में छोड़कर फरार हो गए। सूचना मिलने के बाद परिजनों ने पीड़िता को बेहोशी की हालत में बरदह सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर भर्ती करवाया और पुलिस को सूचना दी।
ना ये साहब हमारी लड़की सात बजे गई निकारे कोरी। एक छोटी सी बच्ची लेके पाँच साल का ये जो उनकी बारह साल का लड़की। निकाल कर गई और तीन एक लवंडा आया पहले पकड़ के उसका मुंह दाब के तीसरे तीन हो गया। मान ले गए हमने बच्ची के सिवान में। अब जो नहीं करना उसको साथ घटना करे।
थाना बरदा क्षेत्र में कल शाम को सात बजे एक बलात्कार की घटना हुई थी, जिसके बारे में आज सूचना प्राप्त हुई थी कि लड़की शौच के लिए शाम को गई थी, जिसके साथ बलात्कार की घटना हुई है। इस सूचना पर अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है, जिसमें से एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया है। उससे पूछताछ की जा रही है कि घटना में और कौन लोग सम्मिलित थे और लड़की का बयान लिया गया है और उसको मेडिकल के लिए भेजा गया है। बाकी जो इसमें सम्मिलित हैं उनकी गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं।
वहीं पुलिस ने परिजनों की तहरीर पर मामला दर्ज कर एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और अन्य आरोपियों की तलाश की जा रही है। जल्द ही फरार आरोपियों की गिरफ्तारी का दावा किया जा रहा है। Punjab Kesari टीवी के लिए आजमगढ़ से पितेश्वर कुमार की रिपोर्ट।